विद्यार्थियों, आपके बीच प्रश्न तीन का क्या नंबर क्वेश्चन है कि दूरदृष्टि दोष से क्या तात्पर्य है, इसका निवारण किस प्रकार किया जा सकता है। ख नंबर क्वेश्चन है, किसी चालक तार में धारा प्रवाहित करने पर उसमें उत्पन्न ऊष्मा किन किन कारकों पर निर्भर करती है, स्पष्ट कीजिए। जैसा कि आप देख सकते हैं कि चार नंबर क्वेश्चन है जो कि वेरी मोस्टेड क्वेश्चन है 2022 के लिए 100% फंसेगा। अब आपके बीच इन दोनों क्वेश्चन का आंसर आपको बताते हैं। विद्यार्थी ध्यान रखिए कि अभी तक आपसे क्वेश्चन ऐसा ही पूछा गया था कि दूरदृष्टि दोष किसे कहते हैं, यह किन कारणों से होता है और इस दोष के निवारण के लिए किस प्रकार का लेंस प्रयुक्त किया जाता है, किरण आरेख द्वारा समझाइए। जैसा कि आप देख सकते हैं कि 2011, 2012, 2015, 2016, 2017, 2018 और 2020 और 2022 में भी क्वेश्चन फंसने की चांसेज है। अथवा आपसे क्वेश्चन ऐसा भी पूछ सकता है कि दूरदृष्टि दोष को परिभाषित कीजिए, इसको दूर करने के लिए आप किस प्रकार का लेंस प्रयोग करेंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं कि 2019 में पूछा गया है। अथवा आपसे क्वेश्चन ऐसा भी पूछ सकता है कि दूरदृष्टि दोष क्या है, इस दोष को दूर करने के लिए क्या करना होगा। जैसा कि आप देख सकते हैं कि 2019 में यह भी क्वेश्चन पूछा गया है। आप उत्तर में बताइए कि इस दोष से पीड़ित व्यक्ति को दूर की वस्तुएं तो स्पष्ट दिखाई देती हैं, परंतु निकट की वस्तुएं स्पष्ट दिखाई नहीं देती। यह दोष निम्नलिखित दो कारणों में से किसी एक कारण से हो सकता है। जैसा कि आप देखिए, पहला है नेत्र लेंस की वक्रता कम हो जाए जिससे आ उसकी फोकस दूरी बढ़ जाए, यानी ये वाला। और दूसरा है नेत्र लेंस तथा रेटिना के बीच की दूरी कम हो जाए, अर्थात नेत्र के गोलक का व्यास कम हो जाए, यानी ये वाला। ठीक, आपको समझाएंगे कि इस दृश्य दोष वाले व्यक्ति का निकट बिंदु 25 सेंटीमीटर के स्थान पर अधिक दूरी पर हो जाता है, 25 सेंटीमीटर दूरी पर अधिक दूरी पर हो जाता है। तो इस कारण 25 सेंटीमीटर दूर रखी वस्तु का प्रतिबिंब रेटिना एफ पर न बनकर रेटिना के पीछे ए पर बनता है, यानी इस पे बनता है, एफ पर न बनकर रेटिना ए पर बनता है। ठीक है, तो चित्र देख सकते हैं, चित्र ए नंबर देखिए ये वाला। और दूरदृष्टि दोष का निवारण, यानी इस पे आप समझिए कि इस दोष के निवारण के लिए ऐसे अभिसारी उत्तल लेंस की आवश्यकता होगी जो 25 सेंटीमीटर दूर बिंदु एस पर रखी वस्तु, बिंदु एस पर रखी वस्तु किताब से आने वाली किरणों को इतना अभिसारित कर दें कि किरणें दूषित आंख से निकट बिंदु एन से आती हुई नेत्र लेंस पर आपतित हो, यानी इससे आती हुई नेत्र लेंस पर आपतित हों और तथा प्रतिबिंब रेटिना आर पर बने, प्रतिबिंब आर पर रेटिना बने। तो आप देख सकते हैं चित्र बी नंबर पे। इस प्रकार इस पर रखी वस्तु की आंख स्पष्ट दिखाई होगी, इस पर रखी वस्तु की आंख आर पर स्पष्ट दिखाई देखिए। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। वेरी मोस्ट क्वेश्चन 2022 में 100% पूछा जाएगा विद्यार्थियों। व्हाइट बोर्ड नहीं नहीं तो और अच्छे से आपको समझाता, कोई दिक्कत नहीं फिलहाल थोड़ा सा वेट करिए आप लोग, ऐसे ही लगे रहिए। विद्यार्थियों आप देख सकते हैं कि लघु उत्तरीय प्रश्न में चार नंबर क्वेश्चन प्रश्न रखा ये कह रहा है कि विद्युत धारा से क्या तात्पर्य है, इसका मात्रक बताइए। जैसा कि 2014 में पूछा गया है, 2022 के लिए वेरी मोस्ट क्वेश्चन है। आप हेडिंग डालकर बताइए, विद्युत धारा में किसी चालक में विद्युत आवेश के प्रवाह की समय दर को विद्युत धारा अथवा विद्युत धारा की तीव्रता कहते हैं। अर्थात आप ये भी कह सकते हैं कि विद्युत धारा यानी I is equal to Q upon T यानी आवेश बटे समय। इसका मात्रक एम्पियर अथवा कूलाम प्रति सेकंड है, यह अदिश राशि में है। मोस्ट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा विद्यार्थियों। नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं।
आपके बीच प्रश्न चार नंबर क्वेश्चन है विद्यार्थियों, उत्तल दर्पण के लिए सूत्र one F is equal to one upon U plus one upon V इतना है का निगमन कीजिए, जहाँ संकेतों के सामान्य अर्थ हैं, जैसा कि 2013-2016 में पूछा गया है। 2022 के लिए वेरी मोस्ट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा, नहीं पछताने का मौका मिलेगा। सात नंबरिंग का क्वेश्चन है, सात नंबर का, ध्यान रखिएगा। तो आप हल में और हेडिंग डालकर बताइए उत्तल दर्पण के लिए यू, वी तथा एफ में संबंध, इतना हेडिंग डालेंगे और राइटिंग बैठा कर बढ़िया लिखेंगे। लिखेंगे माना एम वन एम टू यानी एम वन ये और एम टू, ठीक है। एक उत्तल दर्पण है जिसका ध्रुवी पी, ध्रुवी पी यानी ये, ठीक, एफ यानी फोकस, फोकस कहाँ है हमारी एफ जे, ठीक है, एफ फोकस तथा वक्रता केंद्र सी है, वक्रता केंद्र कितनी है सी है, ठीक। और इसके मुख्य अक्ष पर कोई वस्तु ए बी रखी है, क्या रखी है ये ए बी, मुख्य अक्ष पर क्या रखी गई है ए बी रखी गई है, ठीक। और वस्तु के सिरे बी से मुख्य अक्ष के समांतर यानी बी के मुख्य अक्ष के समांतर, ठीक, चलने वाली आपतित किरण यानी चलने वाली आपतित किरण क्या है? बी डी है। तुम्हारी बी डी कहाँ से कौन सी रेखा जाती है? यानी ये यहाँ से यहाँ क्या है? बी डी है। तो दर्पण के बिंदु डी पर गिरती है। दर्पण की बिंदु किस पे गिरती है? डी पर गिरती है। और पर, परावर्तन के पश्चात यह किरण दर्पण के फोकस एफ से आती प्रतीत होती है। इस पे आती प्रतीत होती है परावर्तन के, यानी ये यहाँ से यहाँ तक एफ इस पे, ठीक। और दूसरी किरण बी वन यानी बी आई वक्रता केंद्र की सीधी या सीधे में दर्पण पर आपतित होती है पे बी डैश, ओके, यहाँ से यहाँ तक। और वक्रता केंद्र की सीधे में दर्पण आपतित होती है तथा परावर्तन के पश्चात उसी मार्ग में लौट आती है, लौट जाती है। और ये दोनों परावर्तित किरणें बी डैश से आती हुई, यानी बी डैश से आती हुई प्रतीत होती है, जो कि बी का प्रतिबिंब बी डैश से मुख्य अक्ष पर खींचा गया, ठीक है, मुख्य अक्ष पर खींचा गया। और लंब ए डैश बी डैश यानी ए डैश और बी डैश पे ही वस्तु ए बी का आभासी प्रतिबिंब है। किस पे? ए बी का आभासी प्रतिबिंब है। यह प्रतिबिंब फोकस तथा ध्रुव के बीच में है, फोकस तथा ध्रुव के बीच में है। और आगे आप बताइए कि ऐसे आप एक्सप्लेन करेंगे बढ़िया से राइटिंग में सात नंबर जरूर मिलेगा। और आगे आप बता सकते हैं थोड़ा सा।
माना दर्पण के ध्रुव P से वस्तु की दूरी P A is equal to minus U, प्रतिबिंब की दूरी P A dash is equal to plus V और दर्पण की वक्रता त्रिज्या P C is equal to R तथा दर्पण की फोकस दूरी P F is equal to F है। तो बिंदु डी से मुख्य अक्ष पर अभिलंब डी एन है, जाहिर सी बात है। तो त्रिभुज ए बी सी तथा त्रिभुज सी बी डैश और ए डैश समकोणिक हैं, ठीक है। इसलिए A B upon A dash B dash is equal to C A upon A dash C, इतना होगा समीकरण फर्स्ट पे। इसी प्रकार त्रिभुज A dash B dash F तथा त्रिभुज एन डी एफ समकोणिक हैं, त्रिभुज इसलिए N D upon A dash B dash, ठीक है, is equal to N F upon A dash F, इतना हुआ। उसके बाद आप बताइए, परंतु D N is equal to A B, यानी D N is equal to just विपरीतन में ए बी हो जाएगा। और इसलिए, इसलिए का चिन्ह ध्यान रखिएगा, लगाइएगा नहीं तो फिर नंबर माइनसिंग में चला जाएगा सब। इसलिए A B upon A dash B dash is equal to N F upon A dash F, इतना हुआ समीकरण सेकंड पे। समीकरण फर्स्ट व समीकरण सेकंड से रखने पर, यानी C A upon A dash C is equal to N F upon A dash F, इतना आएगा। उसके बाद आप बताइए कि माना बिंदु डी दर्पण के ध्रुव पी के बहुत समीप है, तब N F is equal to P F, यानी N F is equal to P F लगभग बराबर हैं। तो इसलिए, इसलिए C A upon A dash C is equal to P F upon A dash F इतना होगा। अथवा, अथवा आप ऐसे भी कर सकते हैं कि P C plus P A, P C plus P A upon P C minus P A dash इतना होगा, is equal to P C या P F upon P F minus P A dash इतना होगा। आ-, आगे आप बता सकते हैं कि इस समीकरण में चिन्ह सहित मान रखने पर, आगे हम बताते हैं आपको कैसे करना है। आप आगे बता सकते हैं कि इस समीकरण में चिन्ह सहित मान रखने पर, यानी R minus U upon R minus V is equal to F upon F minus V, इतना आप बताएंगे। उसके बाद plus two F minus U upon two F minus V is equal to F upon F minus V, इतना होगा, करेक्ट होगा, जाहिर सी बात है, आप देख सकते हैं भी। इसलिए चूंकि R is equal to two F, ध्यान रखिएगा इतना, निशान नहीं भूलिएगा चूंकि और इसलिए का एग्जामिनर यही सब देखता है। और अथवा, अथवा आप कर सकते हैं एफ और कोष्ठक में आप बता सकते हैं two F minus V is equal to, एक कोष्ठक में एफ माइनस वी, एक कोष्ठक में two F minus U, multiplying कर देंगे तो अथवा में हो जाएगा हमारा two F square minus V F is equal to two F square minus U F minus two V F plus U V, इतना हो जाएगा। अथवा में आप बता सकते हैं कि V F plus U F is equal to U V, correct. दोनों और यू वी एफ से भाग देने पर, यानी one upon U plus one upon V is equal to one upon F. हम्म, वस्तु के प्रत्येक स्थिति के लिए उत्तल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब आभासी सीधा वस्तु से छोटा तथा दर्पण के ध्रुव व फोकस के बीच बनता है। इतना आप बताएंगे, खर्च से आपका नंबर सात नंबर मिल जाएगा। एग्जामिनर भी सोचेगा कि स्टूडेंट ने कितना गजब से लिखा है, इसको पूरा नंबर क्यों ना दिया जाए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। बेहद ही क्वेश्चन मोस्ट है, मज़ेदार है, मज़ा आ रहा होगा, पढ़ लीजिएगा, जहाँ तक हो सकेगा शेयर कर दीजिएगा ताकि सभी विद्यार्थी अच्छे नंबर से पढ़ सकें। बार बार कहता हूँ, किसी की ज़िंदगी की सवाल है विद्यार्थियों, मेहनत करके बनाता हूँ तो इसका आप लोग लाभ उठाइए। वेरी मोस्ट क्वेश्चन है।
अथवा मैं आपसे क्वेश्चन ऐसा भी पूछ सकता है
कि 220 वोल्ट व 10 एम्पियर धारा वाले विद्युत मोटर द्वारा आधे घंटे में 40 मीटर की ऊंचाई पर स्थित एक पानी की टंकी में कितना पानी चढ़ाया जा सकता है। मोटर की कार्य दक्षता 80% है और पृथ्वी का गुरुत्वीय त्वरण g is equal to ten metre प्रति सेकंड स्क्वायर है। जैसा कि आप देख सकते हैं कि 2014, 2015, 2017, 2022 में भी वेरी मोस्टेड क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा। जैसा कि आप सॉल्व्ड हेडिंग डालेंगे और प्रश्नानुसार V is equal to दो सौ बीस वोल्ट किया है, कितना दो सौ बीस volt. I is equal to यानी दस एम्पियर और टी इज इक्वल टू तीस मिनट, तीस इंटू साठ यानी मिनट के हिसाब से देखा जाए तो एक मिनट में यानी एक घंटे में साठ मिनट होते हैं और साठ मिनट में एक घंटे, ठीक। तो तीस इंटू साठ इज इक्वल टू अठारह सौ सेकेंड हुआ हमारा। तो इसलिए मोटर द्वारा तीस मिनट में ली गई उष्मा वोल्ट इक्वल टू वोल्ट और दो सौ बीस इंटू टेन इंटू अठारह सौ, दो सौ बीस इंटू टेन इंटू अठारह सौ इज इक्वल टू तीन दशमलव नौ छः इंटू टेन की पावर छः जूल, इतना आया मेरा। और इसलिए मोटर द्वारा दी गई ऊर्जा इज इक्वल टू तीन सौ छियानवे यानी तीन यानी तीन दशमलव नौ छः, ठीक। और उसके बाद आप कह सकते हैं कि टेन इंटू टेन की पावर सिक्स इंटू अस्सी अपान सौ। बड़ा सोच विचार कर कर रहे हैं विद्यार्थियों, अपने दिमाग से डिवाइडेशन करते भी चलिए। मैं बता इसलिए रहा हूँ जल्दी जल्दी ताकि आप कहाँ से कहाँ कैलकुलेशन, कहाँ दिमाग लगा रहे हैं आप। इज इक्वल टू मेरा बनता है तीन into one seven into ten की पावर छः जूल, इतना आया। इतना डिवाइडेशन करने के बाद इतना। उसके बाद माना इस ऊर्जा द्वारा एम किलोग्राम पानी 40 मीटर ऊपर चढ़ाया जाता है, तब तीन दशमलव एक सात इंटू टेन की पावर छः क्या है, जूल है, यानी is equal to metre into ten into चालीस, यानी एम इज इक्वल टू तीन इंटू यानी तीन दशमलव एक सात इंटू टेन की पावर छः अपान टेन इंटू फोर्टी। चूँकि जी यानी gram is equal to ten metre प्रति सेकेंड स्क्वायर है, ठीक। तो हमारा इतना में अगर डिवाइडेशन करेंगे तो हमारा आएगा सात दशमलव नौ दो पाँच इंटू टेन की पावर थ्री किलोग्राम, इतना आएगा। यानी अतः सात दशमलव नौ दो पाँच इंटू टेन की पावर थ्री किलोग्राम पानी ऊपर चढ़ाया जा सकता है। विद्यार्थियों आपसे बार बार कहते हैं कि वेरी मोस्ट क्वेश्चन है, इसको अच्छे से फिर से रिपीटेशन कर लीजिएगा।
और आज के लिए बस इतना ही, बाकी नेक्स्ट डे अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करिएगा और सभी विद्यार्थियों के प्रति शेयर कर दीजिएगा, क्योंकि ये सभी जितना भी मैंने क्वेश्चन बनाया है बोर्ड का सभी क्वेश्चन मोस्ट पे हैं। और आप अगर हमारे चैनल पढ़ लेंगे तो हंड्रेड परसेंट के साथ कह सकते हैं कि आपकी एग्जामिनेशन में क्वालिफाई हो जाएंगे और आप अच्छे नंबर से टॉप करेंगे। ठीक है, बाकी नेक्स्ट डे आपको बताएंगे। Thank for watching.